नमस्कार मित्रों, बहुत से बच्चे इस साल जो है आप में से MTech, IITs, NITs या स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में ज्वाइन करने वाले हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि MTech ज्वाइन करने से पहले आपको किन-किन चीजों का ध्यान देना है? तो आज के वीडियो सेशन में मैं आप लोगों से यही बात करूंगा कि MTech ज्वाइन करने से पहले आपको क्या चीजों को रिवाइज करना है, किन बातों का ध्यान रखना है और क्या पॉइंट्स है जो आपको IITs या NITs में जाके नहीं करना है, जिसके वजह से आपका प्लेसमेंट में प्रॉब्लम हो जाए। ठीक है, तो चलिए फिर मैं वीडियो सेशन को यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना है वो मैं बोल दूं। तो अभी जैसे कि आप लोगों का अगर सीट पक्का हो गया है तो मैं बोलूंगा कि आप लोग इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स जो आपने M1, M2, M3 ये पूरा जो पढ़ा था, इसको बहुत अच्छे से आप लोगों को पढ़ के जाना है। Specially linear algebra, probability and random variable. अगर आप EC, इलेक्ट्रिकल या CS से है, CS से है तो आपको डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, ये जितने भी टॉपिक्स है इनको आपको पढ़ के जाना है। साथ ही आपके जो कोर सब्जेक्ट्स है उनको आप एक बार जरूर रिवाइज करके जाइएगा। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है कि आपको आपका coding लैंग्वेज, देखिए जब भी आप IITs में जाते हो तो बहुत से बच्चे अभी क्या होता है कि कोडिंग उनको सही से नहीं पता होता है और ये सोचते हैं कि हमें क्या कोडिंग की जरूरत, कोडिंग तो CS वाले करेंगे। लेकिन मैं आपको बताऊं, जब आप कोई चीज को रिसर्च करते हो तो आपको उसका जो है रिजल्ट को दिखाना पड़ता है कि आपने जो पेपर को समझा है क्या उसको आपने प्रॉपरली समझा है। तो आप जब उस रिजल्ट्स को सिमुलेट करेंगे तो उसको आप कैसे करेंगे फिर, तो वहां पे coding लैंग्वेज में आपको कोड करके दिखाना पड़ेगा। तो अगर आप मेरे से पूछोगे कि बेस्ट कौन सा आप पढ़ के जाए coding लैंग्वेज में, तो मैं आपको बोलूंगा पाइथन देख लीजिए आप, C plus plus देख लीजिए, या फिर आप मैटलैब से भी काम चला सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट जो सबसे बड़ा पॉइंट होता है, जो कि जो नॉर्मल बच्चे होते हैं जो कि टीयर 3 या स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज से IITs या NITs जाते हैं, उनको ये प्रॉब्लम होता है कि आप जो है पीपीटी बनाना और पीपीटी को अकेले डिलीवर करना, इसमें आपको बहुत डिफिकल्टी होता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बोलूंगा कि आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को बनाना बहुत अच्छे से सीखिए। ठीक है, इसके लिए मैं एक साइट बोलूंगा कि आप वहां से भी जाके एक बार देख सकते हो कि कैसे बनता है चीजें, स्लाइड शेयर। लेकिन यहां से कॉपी मत कर लेना, ठीक है, कॉपी बिल्कुल भी स्लाइड डाउनलोड करके कॉपी कर रहे हैं नहीं, वो नहीं करिए। यहां से आइडियाज आप लीजिए कि कैसे प्रेजेंटेशन बनाया जाता है। दूसरा बात कि आप प्रेजेंटेशन को डिलीवर कैसे करोगे, क्यों मैं बता रहा हूं, क्योंकि आपको आपका थीसिस जो है खुद से प्रेजेंट करना है, आपके जो मिनी प्रोजेक्ट रहेगा उसको भी आपको वहां पे देना है। तो मिनी प्रोजेक्ट आपका जो है फर्स्ट सेमेस्टर में ही आ जाएगा। तो इसीलिए पीपीटी को बहुत अच्छे से बनाना सीखे और उसको डिलीवर करना सीखे। नेक्स्ट आ जाता है कि आपको लेटेक्स सीखना है। अब लेटेक्स क्या होता है, तो लेटेक्स एक आपका जो है बेसिकली पीडीएफ जनरेटर होता है, है ना। तो यहाँ पे आपका थीसिस बनाने में भी इजी होगा और साथ ही आपको अगर आपका पीपीटी भी बनाना है, ठीक है, प्रेजेंटेशन भी बनाना है, तो लेटेक्स से आप बहुत इजीली बना सकते हो। जैसे कि अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि एक इक्वेशन लिखना है, जैसे कि x square plus five x plus nine divided by three x cube plus three equal to zero, अगर इसको आपको लिखना है तो अगर आप वर्ड में लिखने जाएंगे तो यहां पे आपको ऐसा वाला ऑप्शन ढूंढना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे ऑप्शंस आपको ढूंढ ढूंढ के फिर ये वाला ऑप्शन आपको, पहले तो ये ऑप्शन लेना था, देखिए मेरे से भी गलत हो गया, पहले ये वाला ऑप्शन में लेके आपको न्यूमरेटर फिल करना है, फिर डिनोमिनेटर फिल करना है, फिर इक्वल टू जीरो, तो इसमें बहुत टाइम जाता है। लेकिन लेटेक्स में क्या है, ये एक सिंपल सा लैंग्वेज टाइप का है, प्रोग्रामिंग काइंड ऑफ है। तो यहाँ पे आपको सिंपल क्या करना है, एक ब्रैकेट ओपन कीजिए, है ना, एक्स ऐसे लिख दीजिए plus five x plus nine bracket close, ये साइन डालिए, फिर यहाँ पे थ्री इक्वल टू जीरो, ये जो ही दे देंगे ना, और यहाँ पे एक आपका कंपाइल बटन रहता है, कंपाइल जो ही करेंगे ये ऑटोमेटिकली आपको पीडीएफ में जनरेट कर देगा। प्लस इससे ये टाइम सेव होता है ना कि आप अपने थीसिस या जो भी मिनी प्रोजेक्ट है उसी से डायरेक्टली आप पीपीटी जनरेट कर सकते हो, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, तो वो बहुत ही अच्छा चीज होता है। तो लेटेक्स आप लोग जरूर सीख लीजिए, ज्यादा टाइम नहीं लगता है, एक दिन का बस काम होता है, आप सीख जाओगे, ठीक है। अगर आप लोगों को लिंक चाहिए तो मैं आप लोग, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए कहां से लेटेक्स पढ़ना है, कौन सा किताब बेस्ट है, मैं आप लोगों को सारे चीजें बता दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि रिसर्च पेपर कैसे पढ़े या रिव्यू पेपर कैसे पढ़े, तो इसके लिए मैंने सोचा है कि एक अलग सा सेशन ही पूरा बनाऊंगा। अगर आप लोगों को वो सेशन में इंटरेस्ट है तो नीचे जरूर कमेंट करके मुझे बताइएगा, आप लोगों के रिस्पॉन्स के ऊपर ही मैं वो वाला वीडियो को तैयार करूंगा। तो यहाँ पे रिसर्च पेपर और रिव्यू पेपर कैसे पढ़ना है, तो अभी के लिए मैं बोलूंगा कि अगर आप जा रहे हो M.Tech के प्रोजेक्ट में तो एक सिंपल सा अपना जो भी, जैसे कि अगर आप इलेक्ट्रिकल में जा रहे हो वीएलएसआई में, तो कोई भी एक रिव्यू पेपर उठा लीजिए वीएलएसआई का, ठीक है, उसको देखिए, पढ़िए, कोशिश कीजिए कि कैसे आप उसको समझ पा रहे हो। तो उससे क्या होगा, आपको एक हैबिट होगा रिसर्च पेपर पढ़ने का। देखिए एक रिसर्च पेपर जो होता है वो काफी डिफरेंट होता है एक टेक्स्ट बुक से। टेक्स्ट बुक में ये माना जाता है कि आपको बहुत से चीजें आते नहीं है, उसको एक्सप्लेन किया जाता है, लेकिन रिसर्च पेपर बिल्कुल ऐसा नहीं होता है। एक रेफरेंस दिया जाएगा, एक नंबर रहेगा, फिर आपको जाके उस पेपर को पढ़ना है, वहां से फिर समझना है कि ये वाले करंट पेपर में क्या लिखा है। तो इसीलिए बहुत से बच्चे जो है भटक जाते हैं, उनका M.Tech भी नहीं अच्छा होता है, क्योंकि यहाँ पे आपको रिसर्च पेपर पढ़ना होता है, ना कि टेक्स्ट बुक, ठीक है। तो मैंने जैसे कि बार बार बोला, आपके जो है आप कैसे, अगर आप मतलब ये इस पे वीडियो चाहते हो तो मैं आप लोगों का रिस्पॉन्स चाहता हूं नीचे कमेंट सेक्शन में, उसी के ऊपर मैं फिर आप लोगों के लिए स्पेशली एक रिसर्च पेपर कैसे पढ़ा जाता है उसका वीडियो तैयार करूंगा।
नेक्स्ट, आपका जो भी सिलेबस है, आप जो भी कोर्स ले रहे हो उसको एक बार आप लोग देखिए। कोई भी IIT NIT जो है अपने वेबसाइट में कोर्स को पूरा लिख के रखते हैं कि कितने क्रेडिट का कोर्स है, क्या सिलेबस है, उसमें आपको क्या प्रैक्टिकल करना है, कौन से लैब जाना है। तो आज के डेट में यूट्यूब में अगर आप देखेंगे हर एक चीज का आपको कुछ ना कुछ कंटेंट तो मिल ही जाएगा, ठीक है। तो इसको आप लोग एक बार थोड़ा सा देखिएगा। साथ ही मैं बोलूंगा कि आप लोग एनपीटीएल के वीडियो जरूर M.Tech के कोर्स को पढ़ने के लिए यूज करिएगा। अभी पढ़ने का जरूरत नहीं है, जब आप जाएंगे तब आप देखना, ठीक है। दूसरा जो पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखा है कि रिसर्च द ऑप्शनल सब्जेक्ट। देखिए बहुत से बार क्या होता है, ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको क्या लेना, आपको तो पता चल चुका है आप कौन से कोर्स में जा रहे हो, वहां पे क्या-क्या ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो भी आपको सिलेबस में मिल जाएगा। तो आप एक बार उन ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को जस्ट उनका जो है सिलेबस देखिए, उसके कंटेंट नेट पे कहाँ अवेलेबल है, कौन से बुक्स जो है वो सिलेबस के साथ लिखा हुआ है, उसको एक बार देखिए, जिससे कि क्या हो, जब आप वहां पे जाते हो तो आपको कंफर्टेबली पता चले कि आपको कौन सा सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात कि कौन से चीजों का आपको ध्यान देना है IIT NITs जाके। तो देखिए सबसे पहला, आप में से 80% बच्चे ऐसे होंगे जो कि कोई कोचिंग लिए होंगे, या तो ऑनलाइन या तो ऑफलाइन। तो कोचिंग में ना बेसिकली आपको स्पून फीडिंग किया जाता है, लेकिन IITs या स्पेशली मैं IIT की बात बोलूं, IITs में कोई स्पून फीडिंग नहीं होता है। तो सबसे ज्यादा जो दिक्कत होता है ना वो यहाँ पे ही बच्चों को होता है कि वो एक अलग एनवायरनमेंट जहां पे कि टीचर आपको पूरा बता देता है कि आपको ये करना है, आपको वो नहीं करना है, वहां से आप डायरेक्टली वहां जा रहे हो जहां पे कि टीचर आपको सिर्फ पढ़ा देता है कि ये देख लेना आप, उसके बाद उसके ऊपर रिसर्च पूरा आपको करना होता है, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रहे कि IIT में आपको कोई स्पून फीडिंग नहीं मिलेगा। दूसरा जो सबसे बड़ा चीज और गलती बच्चे करते हैं IITs या NITs में जाके, डेली लेक्चर नहीं करते हैं। देखिए वहां पे बहुत से क्लासेस में प्रोफेसर ऐसे होते हैं जो कि अटेंडेंस मेंटेन ही नहीं करते, अटेंडेंस वाला रजिस्टर लाएंगे ही नहीं, उनको कोई मतलब नहीं है आप क्लास में आते हो नहीं आते हो, नोट्स बनाते हो कि नहीं बनाते हो, उनको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि IITs में भी ऐसे बहुत से आप देखोगे कि प्रोफेसर होते हैं जो कि डायरेक्ट अपने लेक्चर से ही एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। तो इसीलिए आपको डेली वहां पे लेक्चर्स अटेंड करना है और नोट्स भी बहुत अच्छे से प्रॉपरली, जैसे आप गेट के कोचिंग में बैठ के बनाए थे वैसे ही आपको नोट्स यहाँ पे बनाना है। अगर आप नहीं बनाते हो तो मैं आपको बता दे रहा हूं, जो मिस्टेक मैंने किया था कि मैं लेक्चर नहीं जाता था, सोते रहता था, है ना, सुबह का 9 बजे का लेक्चर नहीं जाता हूँ, नोट्स नहीं बनाता था, ठीक है, दूसरों का कॉपी करके, तो बाद में मुझे बहुत डिफिकल्टी हुआ था, ठीक है।
नेक्स्ट आ जाता है कि सबमिट असाइनमेंट्स ऑन टाइम। देखिए एक टीचर जब पढ़ाएगा ना, वहां पे बहुत सारे कोडिंग असाइनमेंट्स रहेंगे, बहुत सारे थ्योरेटिकल असाइनमेंट्स रहेंगे, तो उसको आपको जो है गूगल ड्राइव में अपलोड करना होता है। तो जो स्टिपुलेटेड टाइम होता है उसी में आप असाइनमेंट्स को सबमिट कीजिएगा। कोशिश करिएगा कि अगर आप करते हो, जैसे कि 12 बजे तक दिया हुआ है, तो मैक्सिमम 3 बजे रात तक अगर आप सबमिट कर दोगे कोई कुछ नहीं बोलेगा। लेकिन आप नेक्स्ट डे अगर कर रहे हो तो बहुत दिक्कत हो जाती है, मार्क्स आपको नहीं मिलेगा उन असाइनमेंट का, क्योंकि वहां पे मैं बता दूं जो पीएचडी वाले लोग होते हैं या आरए होते हैं वो आपका असाइनमेंट्स चेक करने वर्क करने वाले होते हैं, तो फिर वहां पे वो ना चेक ही नहीं करते अगर आप उसको टाइम में नहीं देते, ठीक है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है कि आप मिड सेम के लिए पढ़ते ही नहीं, ठीक है। मिड सेम बहुत इंपॉर्टेंट होता है IITs और NITs में M.Tech के लिए स्पेशली, क्योंकि उसका जो मार्क्स होता है वो आपका फाइनल सेम में जो है उसको इंक्लूड किया जाता है। तो इसीलिए मिड सेम को बिल्कुल भी लाइटली ना लीजिएगा, अच्छे से उसके लिए पढ़ना स्टार्ट कीजिएगा और फिर उसको कंप्लीटली अच्छे से दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे जो इंजीनियरिंग हम जैसे कि प्राइवेट कॉलेजेस या स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस से जाते हैं, तो बहुत से बच्चे यहाँ पे क्या सोचते हैं, IIT भी जाके हम एक रात में पढ़ लेंगे। एक रात में पढ़ने से यहाँ नहीं होगा, एक हफ्ते पहले भी अगर पढ़ना स्टार्ट करोगे ना नोट्स वोट्स लेके, तो भी एक अच्छा रिस्पेक्टेबल मार्क्स मिलेगा। लेकिन मेरा जो सजेशन है, ठीक है, मेरा सजेशन यही है, अगर आप एक टॉप IITs या NIT में जा रहे हो तो प्लीज प्लीज एवरी डे पढ़ाई कीजिए, क्योंकि लास्ट में अगर आपके नंबर अगर कम आते हैं ना तो आपको प्लेसमेंट बिल्कुल नहीं मिलेगा, ठीक है। तो वन नाइट बिफोर एग्जाम बिल्कुल मत पढ़िए, पहले से पढ़ना स्टार्ट कीजिए, जिससे आपको लोड भी कम लगे और आपका जो है मार्क्स भी अच्छे से आए। और एक जो पॉइंट जो सबसे ज्यादा बच्चों के साथ होता है कि आपको IIT मिला, टॉप IIT मिला या टॉप NIT मिला, आप जाके घूमना फिरना दोस्ती यारी में ही टाइम वेस्ट कर रहे हो। ये सबके साथ होता है, क्यों? क्योंकि आप गेट के लिए एक साल प्रिपेयर करते हो, और जब आप एक IIT में जाते हो या NITs में जाते हो टॉप वाले, तो वहां पे माहौल ही अलग होता है, है ना। बहुत से बच्चे मिलते हैं, बहुत से लोग मतलब गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में भी लग जाते हैं, और वहां पे फिर घूमना फिरना, इधर उधर मूवी देखना, साइट सीइंग में चले गए। जैसे कि अगर कोई IIT हैदराबाद में जा रहा है तो वहां पे अलग अलग गोलकुंडा फोर्ट घूम रहा है, यहाँ घूम रहा है, वहां घूम रहा है, ठीक है। मैं भी घूमा हूं, तो इसीलिए आपको बोल रहा हूं कि एंजॉयमेंट करिए, लेकिन ऐसा भी नहीं कि आप बहुत ज्यादा एंजॉयमेंट कर ले रहे हो। इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में ही एंजॉयमेंट ज्यादा कर लोगे ना, मार्क्स कम आ जाएगा, बाकी के 3 सेमेस्टर में कोई एंजॉयमेंट मिलेगा नहीं, और लास्ट में तो आपको प्लेसमेंट भी नहीं मिलेगा। तो इसीलिए एंजॉयमेंट को कीजिए, लेकिन एक सर्टेन क्वांटिटी में कीजिए। एवरी डे ऐसे नहीं एवरी वीकेंड आप एंजॉयमेंट ही कर रहे हो, एक महीने तक एंजॉयमेंट किए, इससे क्या होगा, आपका असाइनमेंट पेंडिंग हो जाएगा, आपका पढ़ाई लिखाई पेंडिंग हो जाएगा।
और फिर दिक्कत आप ही को होने वाला है, ठीक है। तो इसी के साथ जो है ये वाला वीडियो सेशन मैं यहाँ पे एंड करूंगा। अगर आप लोगों को कोई डाउट रहता है तो नीचे जरूर कमेंट करके मुझे बताइए। साथ ही रिसर्च पेपर वाला मैं जैसे कि आपको बोला हूं, अगर आपको चाहिए तो आप नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा और प्लीज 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 वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर भी कर दीजिए और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले सेशन में। धन्यवाद।